हलो दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल कुग विद मितले इसमें तो दोस्तों आज हम बना रहें पालक पनीर की बहुत ही आसान सी सब्जी जिसको सिर्फ दस मिनिट में बना कर गे तैयार करेंगे और इसका कलर बिल्कुल भी चेंद नहीं होगा साथ में ही बनाएंगे तिल के पराठे जो बहुत ही आसान सी रसीपी और खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी लगते तो आए देखते हैं इसकी आसान सी रसीपी तो दोस्तों आज जो हम पालक पनी की सबजी बनाने वाले वो सिर्फ दस मिनिट में ही बन करके तैयार हो जाएगी तो जिसके लिए मैंने ये एक गुच्छी पालक लिया और इसको साफ कर लिया और साफ करने के बाद दो लिया दोने के बाद इसको मैंने कर लिया तो मैंने इसको roughly मोटा मोटा ही कट किया है तो इसको सबसे पहले हम 2 मिनिट के लिए गरम पानी में ब्लांच करेंगे या इसको उबाल लेंगे 2 मिनिट के लिए तो चलते हैं गैस की तरफ तो देखें यहां पर मैंने पानी गरम होने के लिए रखा है पानी हमारा बहुत अच्छे से ग तुरंत ही इसको ठंडे पानी में डाल देंगे तो देखे हमने इसको ठंडे पानी में डाल दिया इससे इसका कलर चेंड नहीं होगा इसका कलर एकदम ग्रीन ही रहेगा तो इसको दो से तीन मिनिट के लिए ठंडा होने देते हैं इतने हम एक मसाला तया करते हैं तो गैस प हम दालेंगे जीर को अच्छे से चटकने देंगे तो दिखे जीर हमारा चटकने लगे तो इसमें डालेंगे खुटा हूँ लस्ट Am but also कुटा है senior के बारी कटा हूँ अध्रत दोनों सीजों को एक दो मिनिट के लिए ब्हून लेंगे तो लसं करें कम याक कने हिमारा अच्छ से भुंजागी वारी कता हुआ वड्रेशी काले हुआ कि बीजिश संह कर दोने तरफ देगे बाणी हारी ना तो देखे, पेस्ट हमारा बन करके तयार हो गया, तो देखे, इसका कलर बिल्कुल भीचे नहीं हुआ, बिल्कुल हरे कलर में ही है ये, तो अब चलते हम गैस की तरफ, तो देखे, प्याज हमारी ब्राउन हो गई है, इन्हें हमें बिल्कुल भी डार्क ब्राउन नहीं करना ह सिफ golden brown ही करना है, अगर हम dark brown करेंगे, तो gravy का color change हो जाएगा, अब gas को कम कर लेंगे और इसमें मसाले डालेंगे, तो मैं इसमें डालेंगे, आधा छोटा चमच कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, दो छोटे चमच धनिया पाउडर, और आधा छोटा चमच सौफ का इनको mix कर लेंगे, और last में डालेंगे नमक, तो मसाले को आधा मिनिट के लिए कम ग्यास पे पका लेंगे, तो इसमें बिल्कुल भी जादा मसाले का इस्तमाल नहीं करना है, मैंने इसमें लाल मिर्च का इस्तमाल भी नहीं किया, क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्च का इस्तम तो देखे मैं इसमें टमाटर का इस्तमाल कर सकते तो इसको दो से तीन मिनिट के लिए मिडियम गैस पे चलाते होगे. तो देखिए मसाला हमारा बहुत अच्छे से पक चुका हुआ है, मसाले ने तेल छोड़ दिया है, तो इसमें डालेंगे हम ये पालक वाला पेस्ट इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो दिखिए जार में जो पालक का पेस्ट लगा हुआ ता इसमें हम आधा कब पानी डालेंगे और इसको निकालके कड़ाई में डालेंगे इसको दो मिनिट के लिए डख करके पका लेंगे तो दिके पालक को पकते हुए दो मिनिट का समय हो गया इसमें डालेंगे डाइसो ग्राम पनीर पनीर डालने के बाद दो से तीन मिनिट के लिए और पकाएंगे जादा बिल्कुल नहीं पकाएंगे नहीं तो पनीर हमारा टाइट हो जाएगा अगर आपके पास एक से दो दिन पुराना पनीर हो तो आप उसको सॉफ्ट करने के लिए खलके गुंगुने पानी में नमक डाल के 5 मिनिट के लिए रख दें तो आपको जो पनीर बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा तो इसे दो से तीन मिनिट के लिए हम और पका लेगे तो दो से तीन मिनिट में हमारी पालक पनीर की सबजी बन करके तयार हो जाएगी तो देखे सबजी को पकते वे दो मिनिट का समय हो गया तो पालक पनीर हमारा बन करके तयार हो गया गैस को बन कर देंगे और इसको दो मिनिट के लिए ठंडा होने देंगे अब इसके साथ हम एक पराठा तयार करेंगे, तो देखे, गैस पे तबा रखेंगे और तबे को गरम होने देंगे, इतमे हम एक पराठा तयार करेंगे, तो देखे, पराठा बनाने के लिए मैंने नॉर्मल गेहूं का आठा ही लिया है, और बिल्कुल सिंपल तरीके से गुत पराठा बनाने वाले ये सफेद तिल का पराठा बना रहे हैं तो तिल को अच्छे से चारो तर फेला लेंगे थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया अब इस पराठा में कट लगा लेंगे इसको फोल्ड कर लेंगे तरीके से अब इस तरीके से इसको रोल करते जाएंगे इसको इस तरीके से रखेंगे और इसको यहां से गुमाते हुए इसको दबाते जाएंगे इस तरीके से गुमाते हुए इसको दबाना है अब इस पे हम सूखा अठा लगाएंगे और इसको हलके हाथ से बेल लेंगे ज़दी कि पराठा हमारा मिल करके तयार हो गया अब चलते हैं ग्यास की तरफ, तबा हमारा गरम हो गया, कभी भी खाली तबे पराठा ना डाले, इसपे एक से दो बूल तेल डालके इसको अच्छे से फिला ले, अब इसपे हम अपने पराठा डालेंगे, इसको पलट लेंगे, तो देखे पराठे को पलट पलट के दोनों नोचिये, अच्छे से करा रहा होने तक अच्छे से सेक लेए, तो दीखे तिल पराठा हमारा बन करके तयार हो गया, इसको हम निकाल लेंगे, तो देखे, तयार है हमारे पालख-panीर की सबजी और साथ में ही तिल पराठे, दीखे पालख-panीर का कलर बिर्कूल भी चेंज तो दोस्तों ऐसी ही टेस्टी और आसान रेसिपी के साथ फिर मुला कात होगी तब तक कि रहे थैंक्यू है वड़ थैंक्यूण कर दोग कर दो दोग कर दोगा हैं।